Hello friends friends एक मिनट एक मिनट फ्रेंड्स।
तो Hello friends, अरे क्या हो गया आज मेरी आवाज़ को?
हाँ, अब थोड़ा ठीक है। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel creativity with hemu में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हमने लिए आपके लिए काफ़ी ज़्यादा कमाल का गैजेट बनाया जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा काम आएगा और आपको काफ़ी ज़्यादा एंटरटेनमेंट भी करेगा। तो मैं एक बार आपको दिखा भी देता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये हमारा वो मिनी Home theatre जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा एंटरटेनमेंट भी करेगा। और जो ये सरफेस है फ्रेंड्स, आपको थंबनेल में पता लग गया होगा कि सरफेस किस लिए काम आने वाला है। और इस जो सारे इस मदरबोर्ड का कनेक्शन है फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे किया है। तो इस वीडियो में बने रहना और जानेंगे कि इसको किस तरह से बनाया गया है। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं हेमूज़ क्रिएटिविटी को। तो भाइयों और उनकी बहनों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel creativity with hemu में। तो मेरे दोस्त, आज की इस वीडियो में Home theatre बनाने के लिए मैंने एमडीएफ बोर्ड के काफ़ी सारे पीसेस को कट करके रख दिया है। अब जैसे जैसे मैं इन पीस को यूज़ करता रहूँ उसी के अकॉर्डिंग मैं इसको आपका साइज़ भी बताता रहूँगा। अभी मैंने दो पीस कट किया है जिसका साइज़ है 8.5 बाई 6.5 सेंटीमीटर, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद मैंने दो speaker लिया है तीन वोट फोर ओम के, ये आपको किसी भी आसानी से इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे मिल जाएंगे। और इन दोनों स्पीकर्स को मैं इन बोर्ड के अंदर फिक्स करने वाला हूँ। अभी मेरे दोस्त बड़ी ही श्रद्धा कपूर के साथ हमने इस बोर्ड के बीच में मिड पॉइंट निकाल लिया है। और मिड पॉइंट निकालने के बाद आपको अपने speaker के साइज़ के अकॉर्डिंग इसके अंदर होल करना होगा। तो speaker का साइज़ लेने के लिए मैंने कंपास का यूज़ किया, आप स्केल का भी कर सकते हो। मैं डायरेक्ट इसमें जो सर्कल बना रहा हूँ और आपको भी सर्कल ही बनाना है क्योंकि लाइन तो बहुत सारे लोग मार ही देते हैं। उसके बाद मेरे दोस्त इसके अंदर होल करने के लिए मैं आपको एक शाफ्ट भी दिखा रहा हूँ, या फिर आप खराब पेचकस होता है ना जिसका जो पीछे का पिछवाड़ा टूटा हुआ होता है, आप उसकी मदद से भी इसमें होल कर सकते हो। अभी बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं इसके अंदर होल। और फ्रेंड्स, इसकी जो आंख है बिल्कुल डोरेमोन की आंखों की तरह लग रही है, या फिर आप नोबिता की चश्मा भी कह सकते हो, बिल्कुल सेम टू सेम। अगर आप लोग भी डोरेमोन देखते हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। और चलो खैर छोड़ते हैं डोरेमोन का भी, हम चलते हैं अपने टॉपिक पे। फ्रेंड्स, मैं इसको सैंड पेपर की मदद से थोड़ा सा रब कर लूँगा ताकि इसकी जो फिनिशिंग है वो ख़राब ना हो और, और भी ज़्यादा अच्छी लगे। आपने डिज़ाइन देख ही लिया होगा मैं किस तरह का डिज़ाइन बनाने वाला हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स ये डिज़ाइन है ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। मोस्टली मैंने जिन लोगों को अभी तक speaker दिखाया ना उन्होंने सभी ने अच्छा बताया है, तो अब भी पता नहीं अच्छा बताओगे क्या बताओगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अभी मैंने दो बड़ी बड़ी डोरेमोन की आंखें बना लिया। अब मैं एक पीस ले रहा हूँ six point five by three centimetre तक का, और मैं इस दोनों के बीच में चिपकाने वाला हूँ। चिपकाने के लिए फ्रेंड्स मैं फेविकोल का यूज़ करूँगा, आप स्टेट ग्लू का भी यूज़ कर सकते हो, ग्लू गन का भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स जो फेविकोल है ना इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरह से वर्क करती है और बिल्कुल लॉन्ग टाइम तक मजबूत भी रखती है। उसके बाद मित्रों हम चिपकाएंगे speaker को। तो speaker को चिपकाने के लिए मैं ग्लू गन का यूज़ कर रहा हूँ, आप नट भी लगा सकते हो, लेकिन पर अभी जल्दी के लिए मैं इसमें ग्लू गन का यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स अगर कर ज़्यादा करने लगा तो इसमें मेरा ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो सिंपली मैं ग्लू गन की मदद से जल्दी से इसको चिपका लेता हूँ।
और ऐसा नहीं है कि ग्लूगन से मजबूत नहीं चिपकेगा, इससे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरह से चिपकेगा। तो मोस्टली फ्रेंड्स हमने इसको चिपका दिया है और इसको मैं थोड़ी देर सूखने के लिए साइड में रख देते हैं। उसके बाद मैं आपको एक और पीस दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये है ऊपर का 14 सेंटीमीटर, नीचे से 8 सेंटीमीटर, और जो का टॉप का हिस्सा वो है फ्रेंड्स 0.8, साइड वाला 6.5, ऊपर वाला भी, और जो नीचे का फ्रेंड्स वो है 8.5 सेंटीमीटर। चाहो तो आप स्क्रीनशॉट लेकर भी इसको देख सकते हो और इसी के हिसाब से आप इसका जो है साइज़ कट कर सकते हो। और जो नीचे बेसमेंट है ना फ्रेंड्स, उसमें मैंने एक पीस और कट किया है। बाकी फ्रेंड्स मैं नहीं कहता कि जो साइज़ मैंने बताया आप उसी के अकॉर्डिंग कट करो, आप अपनी मर्ज़ी से भी जो अपना साइज़ बना सकते हो, मतलब जो आप Home theatre उसका साइज़ बना सकते हो। क्योंकि मेरे मित्रों हर बंदे के अंदर कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी होती ही है। तो अभी मैंने जो साइड का पीस है वो तो लगा दिया, मैंने इसी के साइज़ को जो फ्रेंड्स मैंने आपको बताया ना उसी के साइज़ का मैंने दो पीस कट किए थे और दूसरे वाले को भी मैं कुछ इस तरह से इसके ऊपर चिपका लूँगा। चिपकाने के बाद फ्रेंड्स सिर्फ और सिर्फ आपको 10 मिनट तक वेट करना है, उसके बाद ये फ्रेंड्स सूख के बिल्कुल स्ट्रॉन्ग हो जाता है। उसके बाद मैंने एक पीस और कट किया है जिसका साइज़ है 18.5 बाय 14 सेंटीमीटर, जो कि फ्रेंड्स इसका पिछवाड़ा बने, मेरा मतलब है इसका जो बैक साइड है ना वो बनेगी। अभी मेरे दोस्त आप देख पा रहे हो हमारा जो Home theatre का आधा जो ढांचा है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। और मैंने इसमें साइड में मास्किंग टेप लगाया ताकि फ्रेंड्स जब तक ये सूखता नहीं है तब तक हम इसको ऊपर लगा के रखेंगे, फिर इसमें सूख जाने के बाद हम इसको निकाल देंगे। अभी मैं इसको जो नीचे का speaker वाला हिस्सा है ना वो उसको चिपकाने वाला हूँ। तो चिपकाने के लिए मैंने इसमें छोटा सा कट लगाया है फ्रेंड्स। कट आप इसके वजह से लगाया ताकि जो हमारे speaker है वो उसमें अच्छी तरह से फिक्स हो जाए और हिले डुले नहीं। तो मैं जो speaker है उसको भी इसको ऊपर अच्छी तरह से चिपका लूँगा। अभी मेरे दोस्त आप ये सोच रहे होगे कि मैं इसमें फेविकोल का यूज़ क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैं आप तक बता बता के बिल्कुल पक चुका हूँ। क्योंकि मेरे दोस्त M D F board Fevicol से काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरह से चिपकता है और साथ ही साथ एक महात्मा ने भी कहा है कि चिपका ले या फेविकोल से। और मुझे नहीं लगता कि इस आंसर के बाद आपको मेरे Home theatre में किसी भी तरह का कुछ डाउट रहेगा। तो अभी मैं आगे बढ़ता हूँ और मैंने एक छोटा सा पीस लिया ताकि उसको मैं बीच में लगाने वाला हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स क्या होगा कि इससे एक सपोर्ट मिल जाएगा स्पीकर्स को और वो पीछे की तरफ नहीं जाएंगे। उसके बाद चलते हैं फ्रेंड्स उनके कंपोनेंट पे। अभी मैंने एक speaker module यूज़ किया है, या इसका मैं आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, या फिर आप इसे ऑफलाइन परचेस करना चाहते हो तो आपको कहीं से भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे मिल जाएगा। और मैं बैटरी के लिए यूज़ करने वाला हूँ फ्रेंड्स मोबाइल की बैटरी। आप चाहो तो अठारह छः सौ पचास लैपटॉप की बैटरी का भी यूज़ कर सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छा बैकअप देगी। लेकिन मेरे दोस्त मैं इसमें जो है बैटरी का यूज़ करने वाला हूँ मोबाइल की, और मैंने एक micro usb jack भी लिया है। अभी चलते हैं मेरे दोस्त इसके हम कनेक्शन पे। तो मैं एक बार आपको कनेक्शन समझा देता हूँ। जो इसके ऊपर जितने भी कनेक्शन होते हैं ना मेरे दोस्त, सब कुछ प्रिंटेड होता है पहले से। और जो इसका स्क्रॉल वाला सिस्टम देख रहे हो फ्रेंड्स होता है वॉल्यूम कम और ज़्यादा करने के लिए। मैंने इसको पूरी तरह से बंद कर दिया है, क्योंकि जो इसका सांचा है ना फ्रेंड्स मैं एम डी एफ बोर्ड में से नहीं निकाल सकता और हम इसे वॉल्यूम कंट्रोल नहीं कर सकते थे, तो इसलिए मैंने इसको बंद कर दिया। और बंद करने के लिए क्या करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ इसके कोई दो पॉइंट को जॉइंट कर देना है आपस में। इसमें पांच पॉइंट होते हैं फ्रेंड्स, उसको जॉइंट कर देना है। मैंने speakers के वायर अलग से निकाल दिए हैं और जो आप रेड और ब्लैक वाली वायर देख रहे हो फ्रेंड्स, ये वाली वायर हमारी बैटरी की जो हम इसमें पावर देने वाले हैं। और हमारे ऑक्स की तीन वायर होती है जो हमने इसके तरह से लगा दिया है। ये आपको सब कुछ सिंपल सा है, बिल्कुल प्रिंटेड आपको मदरबोर्ड के ऊपर मिलेगा, कोई भी डिफ़िकल्ट कनेक्शन है ही नहीं। अगर फिर भी आपको कुछ लगे कि हाँ भाई कुछ रह गया है तो फ्रेंड्स आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा इसको पूरी तरह से बनाने में। उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, इसको मदरबोर्ड को चिपकाने के लिए मैंने डबल साइडेड टेप का यूज़ किया है। और अब मैं speakers के वायर को उनकी सही जगह पर लगा दूंगा। मेरा मतलब है कि उन speakers के वायर को मैं speakers पर लगा दूंगा। अभी मैं राइट वाले speakers के कनेक्शन कर रहा हूँ और इस वाले कनेक्शन को हो जाने के बाद मैं लेफ़्ट वाले speakers के जो वायर है उसके ऊपर भी शोल्डिंग की मदद से अच्छी तरह से उनको लगा लूँगा। उसके बाद भाइयों और उनकी बहनों, हम चलते हैं अगले वाले स्टेप पे। तो अगले वाले स्टेप में हमें क्या करना है, मैंने एक ऑक्स केबल लिया है, मतलब ऑक्स फीमेल जैक लिया है। आपको आसानी से भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे या फिर किसी मोबाइल की शॉप पे मिल जाएगा, सिर्फ और सिर्फ पाँच रुपये में मिलेगा। अगर वो पाँच रुपये से ज़्यादा मांगे ना तो मत खरीदना, क्योंकि फ्रेंड्स ये इतना महंगा आता है ही नहीं। और मैं इसका एक बार आपको कनेक्शन भी बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स जो आप ऑक्स केबल में देख पा रहे हो उसके तीन पॉइंट होते हैं। तो रेड वाली वायर को तो फ्रेंड्स आपको सबसे नीचे लगाना है, उसके बाद लगाना है फ्रेंड्स वाइट वाली वायर को बीच में, और जो ब्लैक वाले उसके लगाना है फ्रेंड्स सबसे आखिरी में। तो इस बार जल्दी से मैं इनके कनेक्शन को कर लेता हूँ। अभी आप देख पा रहे हो फ्रेंड्स मैंने ऑक्स केबल के कनेक्शन जो है वो इस तरह से कर लिया है। चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, क्योंकि फ्रेंड्स ये आगे अगर आप कोई प्रोजेक्ट बनाते हो उस चीज़ में भी काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है। उसके बाद मेरे दोस्त इसको ऑक्स जैक को बाहर निकालने के लिए मैंने जो इसके अंदर एक सुराख किया था और इसको अच्छी तरह से इसके अंदर फिक्स कर लिया है। तो सुराख करने के लिए फ्रेंड्स मैंने एक बड़ा सा जो पेंच का होता है ना उसका यूज़ किया है, जिसकी मदद से आसानी से हो भी जाएगा। और इसमें ऑक्स केबल जो हमें निकाल डाल सकते हैं। एक बात बता दूं फ्रेंड्स, मैं इसके अंदर जो है मोबाइल की बैटरी यूज़ कर रहा हूँ, आप अठारह छः सौ पचास लैपटॉप की बैटरी का भी यूज़ कर सकते हो। और मैंने एक एलईडी इंडिकेटर लिया जो कि हमारी चार्जिंग को शो करेगा, और एक SPST switch लिया जो हमारी ऑन ऑफ करने में मदद करेगा, एक micro USB cable. इससे फ्रेंड्स हमारा जो चार्जिंग पॉइंट है ना वो लगने वाला है। तो अभी उन सब कंपोनेंट के होल होने के बाद अब मैं क्या कर रहा हूँ फ्रेंड्स, जो speaker जो मदरबोर्ड का वायर है ना फ्रेंड्स नेगेटिव वाला, उसको मैं बैटरी के साथ में कनेक्ट कर रहा हूँ। और SPST switch को जो है मैंने इस होल में पहले से कर दिए थे और मैं इसके अंदर डाल दूंगा। अब मैं आपको एक बार जो हथियार है ना फ्रेंड्स जिसकी वजह से मैंने होल किया है तो मैं आपको वो भी दिखाता हूँ फ्रेंड्स। जो छोटा सा पिल होता है ना तिकोरा, मैंने उसकी मदद से इस MDF board में होल किए थे। और जो मदरबोर्ड की जो पॉजिटिव वाली लेग है ना उसको आपको लगाना है SPST switch के किसी भी एक पॉइंट पे, और स्विच का जो दूसरे वाले पॉइंट की वायर है ना फ्रेंड्स उसको लगाना है आपको बैटरी के पॉजिटिव वाले पॉइंट पे। इसका मतलब जो हमारा बैटरी का जो सिस्टम था ना फ्रेंड्स मदरबोर्ड का वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद चलते हैं मेरे दोस्त हम चार्जिंग पे। तो चार्जिंग को लगाने के लिए मैंने सबसे पहले फीमेल जैक लिया है micro usb का, ये आपको आसानी से दस रुपये का किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे मिल जाएगा। और मैंने लिया है एक एलईडी, एलईडी को हम वन के रजिस्टर के साथ लगा देंगे, क्योंकि फ्रेंड्स इसके जब डायरेक्ट फोर वोल्ट जाएगा तो ये फ्यूज़ भी हो सकती है, क्योंकि हमारी एलईडी है वो वन या टू वोल्ट की होती है ज़्यादा से ज़्यादा, और ज़्यादा पावर नहीं ले सकती। अगर ज़्यादा इसको हम पावर देंगे तो फ्यूज़ हो जाएंगी। और हम जैक के पॉजिटिव और नेगेटिव को ध्यान में रखते हुए हम इसके कनेक्शन, एलईडी का कनेक्शन कुछ इस तरह से कर लेंगे। उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक डायोड ले रहा हूँ I N four zero zero seven. ये आपको एक रुपये का मिलेगा किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे। और जो फ्रेंड्स सिल्वर वाला जो पार्ट है ना, उसको आपको बैटरी के पॉजिटिव वाले पार्ट के साथ लगाना है। और ठीक है फ्रेंड्स, ये भी कनेक्शन काफ़ी ज़्यादा सिंपल था। उसके बाद मित्रों जो आपके जैक की वायर है ना पॉजिटिव वाली, जहाँ पे आपने एलईडी लगाई है, उसको आपको डायोड के सिल्वर वाले पार्ट के साथ में कनेक्ट कर लेना है। और जो नेगेटिव वाला पार्ट है उसको आपको बैटरी के साथ में लगा देना है। तो कनेक्शन बिल्कुल सिंपल थे, कोई भी ज़्यादा टफ थे ही नहीं। और हमारे जो कनेक्शन वो पूरी तरह से अभी कंप्लीट हो चुके हैं। अब मैं क्या करूँगा, जो थोड़ी सी वायर मैनेजमेंट है उसको मैं थोड़ी सी अच्छी तरह से कर लूँगा, क्योंकि फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा वायर अभी बिखरी पड़ी है। तो मैंने देखो पूरी तरह से खाली हो गया। अब मैं बता दूँ, इसके अंदर मैं Bluetooth मॉड्यूल लगाने वाला था, लेकिन फ्रेंड्स जो मेरे पास एक ही Bluetooth मॉड्यूल था वो बाद में ख़राब हो गया। इसी की वजह से मैं Bluetooth मॉड्यूल इसमें नहीं लगाया। पर मैंने पर जो ऑनलाइन मंगा दे वो तीन चार दिन में आएगा। अगर आपको इसकी रिक्वायरमेंट रही तो मैं एक शॉर्ट वीडियो भी बना दूंगा कि इसमें Bluetooth मॉड्यूल लगा के कैसे दिखाना है। तो वैसे सिंपल है, जहाँ पे आपने ऑक्स की वायर लगाई ना, उसी की जगह पे आपको Bluetooth मॉड्यूल लगाना है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट रहे तो मैं Bluetooth मॉड्यूल को भी आपको लगाना बता दूंगा। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने उन्नीस बाय आठ सेंटीमीटर का सेंटीमीटर है फ्रेंड्स, ये कहीं आप इसको चीफ मिनिस्टर समझ लो, सेंटीमीटर ओके। और मैं इसको चिपका लूँगा जल्दी से फेविकोल की मदद से। उसके बाद मेरे दोस्त मैंने एक छोटा सा पीस और कट किया है जिसका साइज़ है nineteen by zero point eight centimetre, और मैं इसको भी इसके ऊपर चिपका लूँगा। और इसी के साथ बजाओ बच्चा ताली, क्योंकि मेरा दोस्त हमारा जो Home theatre वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। अब चलते हैं फ्रेंड्स इसकी सोलर चार्जिंग पे, क्योंकि मैंने आपको थंबनेल में भी दिखाया था कि फ्रेंड्स ये फ्री एनर्जी है, ये थम ये धूप से चार्ज होगा, मतलब आप इसे मोबाइल की चार्जर से भी चार्ज करते हो, प्लस आप इसे धूप की रोशनी से भी चार्ज कर पाओगे। वो किस तरह से करोगे फ्रेंड्स, उसके लिए हम एक स्टैंड बनाने वाले हैं। मैंने एक सर्कल में एक पीस कट किया था और एक छोटे से टुकड़े को मैं इसको ऊपर कुछ इस तरह से तिरछा कट करके लगाना, और मैं इसके स्टैंड के लिए मैंने एक और पीस कट किया है, उसको भी मैं बड़ी श्रद्धा कपूर के साथ चिपका लूँगा। उसके बाद मेरे दोस्त हम एक सोलर पैनल लेके आए हैं इलेक्ट्रॉनिक शॉप से भी, आपको काफ़ी आसानी से मिल जाएगा। वैसे आपकी रिक्वायरमेंट है नहीं कि आप इसको लेके आओ, क्योंकि मेरे दोस्त आप इसको डायरेक्ट मोबाइल की चार्जर से भी चार्ज कर सकते हो, लेकिन मैं इसको सोलर एनर्जी की मदद से भी चार्ज करके दिखाने वाला हूँ। उसके बाद मेरे दोस्त मैंने एक micro USB केबल लिया जिसका मैंने पीछे वाले हिस्से को कट कर दिया और आगे वाले हिस्से को रखा है। इसमें से मैंने दो वायर को निकाला है, एक है फ्रेंड्स रेड, दूसरी है ब्लैक, और बाकी की जो दो वायर थी ना ग्रीन और वाइट कलर की, उसको मैंने कट कर दिया, उसका कुछ काम है ही नहीं। और मैं इसको डायरेक्ट सोलर पैनल में लगाने वाला हूँ, रेड वाली वायर पॉजिटिव पे और ब्लैक वाली वायर नेगेटिव पे। अगर आप इससे Home theatre चार्ज कर रहे हो तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। अगर आप इस सोलर पैनल से मोबाइल वगैरह चार्ज कर रहे हो तो आप इसका यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि मेरे दोस्त इससे में हमने डायोड नहीं लगाए, अगर डायोड मैंने जो है Home theatre के अंदर बैटरी पे लगा दिया है, तो इसलिए हमें ज़्यादा डायोड लगाने की ज़रूरत नहीं है और हम इससे हम सिर्फ और सिर्फ आप Home theatre चार्ज कर सकते हो। तो मेरे दोस्त अभी आप खुश हो जाइए क्योंकि हमारा Home theatre पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। आई होप आपको इसका डिज़ाइन जो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। तो बिना टाइम वेस्ट के करते हैं इसको टेस्ट और देखते हैं इसकी टेस्टिंग टाइम को। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं इसको आप अपने मोबाइल चार्जर की मदद से चार्ज करके दिखाऊंगा कि ये जो हमारा Home theatre वो चार्ज हो रहा है या नहीं। तो आप देख पा रहे हो मैंने केबल लगाते के साथ ही जो वाइट कलर की एलईडी है वो ग्लो कर रही है, मतलब कि हमारा जो चार्ज जो हमारा Home theatre वो चार्ज होने लग रहा है और निकालते के साथ ही वो बंद हो जाती है। मैं इस Home theatre को सोलर पैनल की मदद से भी चार्ज करके दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले जो मैं इसकी साउंड क्वालिटी टेस्ट करके दिखा देता हूँ। मैंने ऑक्स केबल लेके आए थे, आपको किसी भी कंप्यूटर शॉप पर बीस या तीस रुपये की आसानी से मिल जाएगी। अभी ऑक्स केबल को जल्दी से हम अपने मोबाइल के साथ में कनेक्ट करते हैं और हम अपने किसी भी सॉन्ग को बजा के देख लेते हैं और थोड़ी देर के लिए मैं अपनी ज़ुबान को बंद कर लेता हूँ। अभी फ्रेंड्स मैं इस Home theatre को लेकर अपने घर की छत के ऊपर आ गया हूँ, क्योंकि मेरे दोस्त नीचे जो कमरे में है बिल्कुल भी धूप नहीं थी, तो इसलिए मेरे को छत पे आना पड़ा। और उसकी जो वायर है वो भी काफ़ी ज़्यादा लेंथी है, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली सोलर पैनल को लेके। और जैसे ही मैं इसकी वायर को Home theatre में कनेक्ट करता हूँ तो हमारी Home theatre की जो चार्जिंग इंडिकेटर है वो ग्लो कर रहा है। इसका मतलब जो हमारा Home theatre है वो चार्ज होने लग रहा है। एक बार जो मैं सोलर पैनल की वायर की लेंथ भी आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना रहे या फिर कोई डाउट ना रहे। तो देखो फ्रेंड्स इसकी जो लेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा लंबी है और आपको चार्जिंग करने में कोई भी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है।
आई होप फ्रेंड्स आप लोगों की वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आप लोगों की वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को Subscribe कर लेना, प्लस बेल आइकन को प्रेस कर लेना। इससे होगा क्या, मेरी आने वाली हर वीडियो को notification आपको टाइम टू टाइम पे मिलता रहेगा। और वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना उन लोगों के साथ में जिन लोगों को इस तरह के क्रिएटिविटी में इंटरेस्ट है। और वीडियो में कमेंट करके बताना कि आप लोगों की वीडियो कैसी लगी। और मैं मिलूंगा आपको इसी तरह की नई क्रिएटिविटी में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।